Hello everyone, welcome to the Exam Cracker. Continue करेंगे आज के सेशन में सीडीपी के छह सौ पचासी क्वेश्चन की सीरीज को। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इसके पिछले पार्ट्स में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 400 तक ऑलरेडी कंप्लीट कर रखा है, तो आज के सेशन में क्वेश्चन नंबर 401 से इसको कंटिन्यू करेंगे। तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। क्वेश्चन नंबर 401, अध्यापक का प्रमुख कार्य है। पहला ऑप्शन है छात्र को सीखने के लिए अभिप्रेरित करना, दूसरा है छात्र को पढ़ाना, तीसरा है छात्र का ज्ञानवर्धन करना और चौथा है छात्र को अच्छे संस्कारों में डालना। तो 401 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। छात्रों को सीखने के लिए अभिप्रेरित करना अध्यापक का प्रमुख कार्य है। नेक्स्ट है, किसी भी कठिन कार्य को करने के लिए आवश्यक है कि व्यक्ति, पहला ऑप्शन है मृदुभाषी और व्यवहार कुशल हो, दूसरा है शांत और निडर हो, तीसरा है धनी और सुविधा संपन्न हो और चौथा है दृढ़ संकल्पी और आत्मविश्वासी हो। तो 402 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दृढ़ संकल्पी और आत्मविश्वासी हो। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण को रुचिकर और प्रभावकारी बनाने के लिए आवश्यक है। पहला ऑप्शन है पुस्तकों की सहायता से पढ़ाना, दूसरा है लंबी लंबी कहानियों का समावेश करना, तीसरा है जीवनोपयोगी और व्यवहारिक उदाहरणों को प्रस्तुत करना और चौथा है महत्वपूर्ण नोट्स लिखाना। तो 403 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जीवनोपयोगी और व्यवहारिक उदाहरणों को प्रस्तुत करना। अगला है, आपकी कक्षा में बच्चों के बैठने का पर्याप्त साधन नहीं है, ऐसी स्थिति में आप पहला ऑप्शन है छात्रों को छुट्टी दे देंगी, दूसरा है उन्हें परिस्थितियों में समायोजन करके पढ़ाएंगी, तीसरा है संस्था व्यवस्था की आलोचना करेंगी और चौथा है प्रधानाध्यापिका से प्रबंध करने को कहेंगे या फिर कहेंगे। तो 404 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उन्हीं परिस्थितियों में समायोजन करके पढ़ाएंगी या फिर पढ़ाएंगे। अगला है, अध्यापक नियुक्त होने पर आपका प्रयास यही रहेगा कि पहला ऑप्शन है बच्चों को प्रसन्न रखें, दूसरा साथी अध्यापकों को प्रसन्न रखें, तीसरा स्वयं को संतुलित रखें और चौथा अधिकारियों को प्रसन्न रखें। तो 405 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्वयं को संतुलित रखें। क्वेश्चन नंबर 406, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण होता है। इस कथन से आप पहला ऑप्शन है पूर्णतः सहमत है, दूसरा है आंशिक रूप से सहमत है, तीसरा है असहमत है और चौथा है शरीर और मन का कोई संबंध नहीं होता। तो 406 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1, पूर्णतः सहमत है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है, नई नई बातों को सीखने के लिए आवश्यक नहीं है कि पहला ऑप्शन है नवीनतम पुस्तकों का अध्ययन किया जाए, दूसरा है चिंतन किया जाए, तीसरा है पर्यटन किया जाए और चौथा है गोष्ठियों परिचर्चाओं में भाग लिए जाए। तो 407 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चिंतन किया जाए। अगला क्वेश्चन है, जब कार्यक्रमों के संचालन से मेरे मित्र मुझे अलग कर देते तो मैं पहला ऑप्शन है उनकी आलोचना करता हूँ, दूसरा उदासीन हो जाता हूँ, तीसरा परिस्थितियों की विवेचना करता हूँ और चौथा है यह सोचकर शांत हो जाता हूँ कि मेरी योग्यता में कहीं कोई कमी होगी। तो 408 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। जब कार्यक्रमों के संचालन में मेरे मित्र मुझे अलग कर देते हैं तो मैं परिस्थितियों की विवेचना करता हूँ। अगला क्वेश्चन है, विद्यालय में पूर्ण अवकाश की घंटी बजने के बाद आप पहला ऑप्शन है तुरंत घर चली जाएंगी, दूसरा साथियों से गपशप करेंगी, तीसरा छात्रों के जाने के बाद ही जाएंगी और चौथा है अधूरे कार्य पूरे करने के बाद जाएंगी। तो 409 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छात्रों के जाने के बाद ही जाएंगी। अगला है, कोई व्यक्ति आपसे रुपया दान करने के लिए परामर्श लेता है तो आप दान देने के लिए सिफारिश करेंगे। पहला ऑप्शन है मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा को, दूसरा है वैज्ञानिक शोध संस्था को, तीसरा है ऐसी संस्था को जो आपका नाम पट्ट लगाए और चौथा ऑप्शन है विद्यालय को जो आर्थिक संकट के कारण बंद हो रहा है। तो 410 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। कोई व्यक्ति आपसे रुपया दान करने के लिए परामर्श लेता है तो आप दान देने के लिए सिफारिश करेंगे विद्यालय को जो कि आर्थिक संकट के कारण बंद हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, आपकी राय में जीवन का मुख्य सिद्धांत होना चाहिए। पहला ऑप्शन है प्रतिष्ठित पद और शक्ति, दूसरा है कठिन श्रम और धनवान बनना, तीसरा है गरीबों और असहायों की मदद और चौथा है प्रत्येक वस्तु की प्रशंसा। तो 411 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गरीबों और असहायों की मदद। क्वेश्चन नंबर 412, यदि आपकी प्रधानाध्यापिका बिना किसी कारण नाराज हो जाए तो आप पहला ऑप्शन है कारण पूछेंगी और उन्हें समझाएंगी, दूसरा है उनकी प्रसन्नता के लिए अपनी गलती मान लेंगी, तीसरा निर्भीकतापूर्वक अपने कर्तव्य का पालन करेंगी और चौथा है उनकी आलोचना करेंगी। तो 412 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। यदि आपकी प्रधानाध्यापिका बिना किसी गलती के आप पे नाराज होती हैं तो आप वैसे में निर्भीकतापूर्वक अपने कर्तव्य का पालन करते रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, खेल में जीतने वाले खिलाड़ी के प्रति आप पहला ऑप्शन है ईर्ष्या करेंगे, दूसरा है सराहना करेंगे, तीसरा है प्रतिद्वंदियों को उसे नीचा दिखाने की सलाह देंगे और चौथा उदासीन हो जाएंगे। तो 413 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सराहना करेंगे। अब फर्स्ट ऑप्शन जो है ईर्ष्या करना, अब जेलसी तो कोई चीज़ है नहीं इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है, आपके विद्यालय के छात्र को सड़क पर यदि कोई बाहरी छात्र मार रहा है तो आप पहला ऑप्शन है अनदेखी करके चले जाएंगे, दूसरा है विद्यालय के अन्य छात्रों को साथ लेकर जाएंगे, तीसरा है स्वयं पहुंचकर मार खाने वाले छात्रों को बचाएंगे और चौथा है पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाएंगे। तो 414 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्वयं पहुंचकर मार खाने वाले छात्र को बचाएंगे। क्वेश्चन नंबर 415, क्रीड़ा स्थल पर दो छात्रों के आपसी झगड़े पर आप पहला ऑप्शन है चीफ प्रॉक्टर से निर्णय कराएंगे, दूसरा है दोनों की बात सुनकर न्यायपूर्ण फैसला करेंगे, तीसरा है जो बड़ा होगा उसे डांटेंगे और चौथा है दोनों को दंड देंगे। तो 415 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दोनों की बात सुनकर न्यायपूर्ण फैसला करेंगे। अगला क्वेश्चन है, शुभ या अशुभ अवसरों पर आप पहला ऑप्शन है केवल दूसरों की बात कहेंगे, दूसरा है अवसर के अनुरूप बात कहेंगे, तीसरा है स्थिति का निरीक्षण करेंगे और चौथा है सही बात कहेंगे। तो 416 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अवसर के अनुरूप बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, आज अध्यापक की घटती हुई प्रतिष्ठा का मुख्य कारण है। पहला ऑप्शन है समाज का भौतिकवादी दृष्टिकोण, दूसरा है अधिक धन कमाने की इच्छा, तीसरा है कर्तव्य के प्रति उदासीनता और चौथा ऑप्शन है अध्यापक का राजनीति में भाग लेना। तो 417 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कर्तव्य के प्रति उदासीनता। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण कार्य के साथ अतिरिक्त समय में कार्य करना आप समझते हैं। पहला ऑप्शन है सही है, दूसरा है समय के अनुसार है, तीसरा है अनुचित है और चौथा है छात्रों के हित में नहीं है। तो 418 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, समय के अनुसार है। 419 आप प्राचार्य है यानी कि प्रधानाध्यापक है, विद्यालय के कार्यक्रम में कोई शिक्षक समय पर नहीं आता है तो आप क्या करेंगे? पहला ऑप्शन है उसको कार्यक्रम के पश्चात मिलने को कहेंगे, दूसरा है उसको उसका उत्तरदायित्व बताएंगे, तीसरा है उसको सबके सामने डांटेंगे और चौथा है उसकी रिपोर्ट प्रबंध समिति को देंगे। तो 419 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विद्यालय के कार्यक्रम में यदि कोई शिक्षक समय पर नहीं आता है और आप स्कूल के हेडमास्टर हो तो आप उसको उसका उत्तरदायित्व बताओगे। अगला क्वेश्चन है, विद्यालय में सभी शिक्षकों को समय पर आना चाहिए क्योंकि इससे पहला ऑप्शन है विद्यालय के सभी कार्यक्रम समय पर होंगे, दूसरा है छात्रों में अच्छी आदत का विकास होगा, तीसरा है विद्यालय में अनुशासन कायम होगा और चौथा उपरोक्त सभी बातों का विकास होगा। तो 420 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी बातों का विकास होगा। अगला क्वेश्चन है, परिस्थितियों के कारण यदि कोई छात्र अधिक समय तक अनुपस्थित रहकर आपके घर निःशुल्क सहायता लेने आए तो आप पहला ऑप्शन है उसकी सहायता करेंगी, दूसरा है सद्भावपूर्ण बात करके लौटा देंगी, तीसरा है उससे मिलेंगी ही नहीं और चौथा है अगले दिन आने के लिए कहेंगी। तो 421 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, उसकी सहायता करेंगी। नेक्स्ट है, आपके विद्यालय में कुछ शिक्षक गुट बना लेते हैं, इसके संबंध में आपकी प्रतिक्रिया होगी। पहला ऑप्शन है तटस्थ रहेंगे, दूसरा है उन शिक्षकों को गुट न बनाने की सलाह देंगे, तीसरा है प्रधानाचार्य को सूचित करेंगे और चौथा है प्रबंध समिति को सूचित करेंगे। तो 422 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आपके विद्यालय में कुछ शिक्षक गुट बना लेते हैं तो इस संबंध में आपकी यह प्रतिक्रिया होगी कि उन शिक्षकों को गुट न बनाने की आप सलाह दोगे। अगला क्वेश्चन है, आप शिक्षण कार्य निम्नलिखित में से कहाँ पसंद करेंगे? पहला ऑप्शन है अपने गांव या कस्बे में, दूसरा है अपने क्षेत्र में, तीसरा है अपने प्रदेश या प्रांत में और चौथा है देश के किसी भी स्थान पर। तो 423 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, देश के किसी भी स्थान पर। अगला क्वेश्चन है, छात्र द्वारा पूछे गए प्रश्न का उत्तर ज्ञात न होने पर आपका प्रयास होगा। पहला ऑप्शन है प्रश्न को टाल दे, दूसरा है अनुशासनहीनता समझकर फटकार दे, तीसरा है अगले दिन बताने का आश्वासन दे और चौथा है जो उचित समझे वही उत्तर दे दे। तो 424 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अगले दिन बताने का आश्वासन दे। क्वेश्चन नंबर 425, आपकी राय में छात्रों अध्यापकों के बीच अच्छे संबंध न होने के कारण है। पहला ऑप्शन है पाठ्य पुस्तकों की अधिकता, दूसरा है शिक्षक के लगन व लगाव में कमी, तीसरा है विद्यालय में उपकरणों की कमी और चौथा है अभिभावकों की उदासीनता। तो 425 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शिक्षक के लगन व लगाव में कमी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 426, एक अच्छा शिक्षक वह है जो कक्षा शिक्षण में अधिक ध्यान देता है। पहला ऑप्शन है गरीब तथा कमजोर छात्रों पर, दूसरा है प्रतिभाशाली छात्रों पर, तीसरा है अपंग तथा मानसिक रूप से पिछड़े छात्रों पर और चौथा है सभी छात्रों पर। तो 426 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सभी छात्रों पर। अगला क्वेश्चन है, विद्यालय की समस्याओं के हल में एक अध्यापक को, पहला ऑप्शन है प्रधानाचार्य को आवश्यकता अनुसार परामर्श देना चाहिए, दूसरा है प्रधानाचार्य को ही इसके लिए उत्तरदायी समझना चाहिए, तीसरा है पहल करके अपनी ओर से ही परामर्श देना चाहिए और चौथा है प्रधानाचार्य को यथाशक्ति सहयोग देना चाहिए। तो 427 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विद्यालय की समस्याओं के हल में एक अध्यापक को प्रधानाचार्य को यथाशक्ति सहयोग देना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, नए और अपरिचित स्थान पर पहुंच जाने पर आप पहला ऑप्शन है भयभीत हो जाते हैं, दूसरा है घुटन महसूस करते हैं, तीसरा है घर जैसा परिचित महसूस नहीं होता है और चौथा है घर जैसा परिचित महसूस होता है। तो 428 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, घर जैसा परिचित महसूस नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, अध्यापन के प्रभावशाली होने का प्रमाण है कि पहला ऑप्शन है कक्षा में सभी छात्र शांत रहे, दूसरा है गृह कार्य पूरा कर ले, तीसरा है सभी छात्र प्रश्नोत्तर में प्रतिभाग करे और चौथा है परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करे। तो 429 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सभी छात्र प्रश्नोत्तर में प्रतिभाग करे। अगला है, मेरी निम्न में रुचि है। पहला ऑप्शन है चुनाव प्रचार करना, दूसरा है व्याख्यान देना, तीसरा है वस्तुओं का क्रय विक्रय करना और चौथा है सामाजिक अन्याय के विरुद्ध लेख लिखना। तो 430 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सामाजिक अन्याय के विरुद्ध लेख लिखना। अगला क्वेश्चन है, छात्र अधिक होशियार नहीं है। छात्र कला विषय छोड़कर विज्ञान विषय का अध्ययन करने के लिए आपके पास सलाह लेने आते हैं, आपकी सलाह होगी। पहला ऑप्शन है विज्ञान छोड़कर कोई और विषय ले लीजिए, दूसरा है विज्ञान विषय लेने के लिए ट्यूशन लगानी पड़ेगी।
तीसरा है साधारण छात्रों के लिए विज्ञान विषय उचित नहीं है और चौथा है व्यावसायिक शिक्षा ले ले। तो 431 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, व्यावसायिक शिक्षा ले ले। अगला क्वेश्चन है, बोध क्षमता सबसे अधिक कैसे प्राप्त की जा सकती है? पहला ऑप्शन है निर्देशित मौन पठन से, दूसरा है निर्देशित मौखिक पठन से, तीसरा है अव्यवस्थित मौन पठन से और चौथा है कला के लिए शिक्षक के पठन से। तो 432 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, निर्देशित मौन पठन से। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 433, छात्रों की पसंद का वह शिक्षक है जो पहला ऑप्शन है उसकी समस्याओं को सुनता है, दूसरा है समय का पाबंद है, तीसरा है जल्दी नाराज नहीं होता और चौथा है भड़कीले वस्त्र पहनता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, छात्रों की पसंद का वह शिक्षक होता है जो उनकी समस्याओं को सुनता है। अगला क्वेश्चन है, प्रयोग करके सीखना अधिक उपयोगी है क्योंकि पहला ऑप्शन है यह अधिक रुचिकर है, दूसरा है इससे बच्चे व्यस्त रहते हैं, तीसरा है कक्षा में अनुशासन बनता है और चौथा है बच्चे क्रियाशीलता पसंद करते हैं। तो 434 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बच्चे क्रियाशीलता पसंद करते हैं। अगला क्वेश्चन है, छात्रों में अच्छे आचरण का विकास किया जा सकता है। पहला ऑप्शन है अच्छे कपड़े पहनकर, दूसरा है लच्छेदार कहानियां सुनाकर, तीसरा है उनके मनोविज्ञान की जानकारी लेकर और चौथा है स्वयं अच्छा आचरण अपनाकर। तो 435 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्वयं अच्छा आचरण अपनाकर। अगला क्वेश्चन है, छात्रों में ईमानदारी तथा अन्य गुणों का विकास संभव है। पहला ऑप्शन है भाषण देकर, दूसरा है उदाहरण देकर, तीसरा है कक्षा के किसी ईमानदार छात्र का उदाहरण देकर और चौथा है स्वयं अपना उदाहरण देकर। तो 436 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कक्षा के किसी ईमानदार छात्र का उदाहरण देकर। अगला क्वेश्चन है, अपने विद्यालय के छात्रों को अनुशासित रखने हेतु निम्न में से कौन सा उपाय सर्वोत्तम है? पहला ऑप्शन है अनुशासन पर भाषण देना, दूसरा है अनुशासन पर छात्रों को लेख लिखने के लिए कहना, तीसरा है शिक्षकों का अनुशासन में रहना और चौथा है अनुशासित छात्रों को पुरस्कार देना। तो 437 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शिक्षकों का अनुशासन में रहना। क्वेश्चन नंबर 438, यदि कोई छात्र आपके प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाता है तो आप पहला ऑप्शन है स्वयं बता देंगे, दूसरा है उसे कक्षा में खड़ा होने को कहेंगे, तीसरा है छात्र के उत्तर न दे सकने का कारण जानने का प्रयास करेंगे और चौथा है अन्य छात्रों को उत्तर देने को कहेंगे। तो 438 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छात्र के उत्तर न दे सकने के कारण को जानने का प्रयास करेंगे। अगला क्वेश्चन है, माध्यमिक छात्रों की परीक्षा के लिए स्वकेंद्र परीक्षा प्रणाली उपयुक्त है क्योंकि पहला ऑप्शन है छात्रों को विद्यालय से दूर नहीं जाना पड़ता, दूसरा है छात्रों को नकल में सुविधा मिलती है, तीसरा है अपने केंद्र पर छात्र अनुशासित रहते हैं और चौथा है दूसरे परीक्षा केंद्रों पर छात्र निराश हो जाते हैं। तो 439 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, छात्रों को विद्यालय से दूर नहीं जाना पड़ता। अगला क्वेश्चन है, छात्र प्रायः आपके विषय को ध्यान से नहीं पढ़ते हैं तो उनके लिए पहला ऑप्शन है दंड की व्यवस्था करनी चाहिए, दूसरा है विषय को मनोरंजक बनाना चाहिए, तीसरा है रुचि की कमी का कारण जानना चाहिए और चौथा इसकी शिकायत प्रधानाचार्य से करनी चाहिए। तो 440 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का सेशन जिसमें हमने सीडीपी के 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। इससे पहले के पार्ट्स में भी हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 400 तक कंप्लीट कर रखा था, तो आज मिलाकर टोटल हम लोगों ने 440 तक ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है। तो अगर आपने इसके पिछले वीडियोस को नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको भी जरूर देखिए। मिलते हैं हमारे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।